Hello everyone, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपने cuet की प्रिपरेशन को आगे बढ़ाएंगे और आज के इस वीडियो में हम लोग लॉजिकल एंड रीजनिंग टॉपिक को कवर करेंगे। अकेले लॉजिकल एंड रीजनिंग में बहुत सारे टॉपिक आते हैं गाइस, तो आपको सीखना ज़रूरी है। डोमेन सब्जेक्ट तो आपको आना चाहिए, लेकिन उसके साथ ये आने भी ज़रूरी है क्योंकि ये स्कोरिंग है, नॉलेज पर आपके डिपेंड करते हैं। एक बार प्रैक्टिस करना मांगता है इन चीज़ों में, उसके बाद आप खुद ब खुद इन सारी चीज़ों को सीख जाओगे। तो मेरे साथ अब स्टार्ट करते हैं हम लोग लॉजिकल एंड रीजनिंग के different different topic, one by one videos आएंगे। तो अब स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में मैं एक इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक कराने वाली हूँ जो कि जनरल एंट्रेंस एग्जाम में पूछा ही जाता है, यानी कि नॉर्मल जो एंट्रेंस एग्जाम होते हैं उनमें तो आता ही है और हमारे cuet में भी आ सकता है, जिसका नाम है डायरेक्शन सेंस टेस्ट। ये बेसिकली ना हम लोगों की नॉलेज को चेक करने के लिए लिया जाता है कि भाई हमें कितनी डायरेक्शन की नॉलेज है। अब हम रहते हैं तो हमें ये नॉलेज तो होनी चाहिए ना कि भाई हम कहाँ जा रहे हैं, कितने किलोमीटर हम चल लिए, ये चीज़ों की नॉलेज को चेक करने के लिए डायरेक्शन सेंस टेस्ट लिया जाता है। सो बेसिकली आपको पता है चार टाइप की डायरेक्शन होती है, north, east, south, west. North बोले तो हमारे देश में नॉर्थ में क्या है गाइस, जम्मू कश्मीर है, ईस्ट में मेघालय वगैरह है, साउथ में तमिलनाडु है, चेन्नई है, तो वेस्ट में आपका राजस्थान है, बॉम्बे है, ये सारा वेस्ट एरिया आ जाता है, राइट। अब यहाँ पे हमें डायरेक्शन पता होनी चाहिए। तो अगर आपको मैं ये एक छोटा और मैप दिखाऊं तो देखो नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट, और नॉर्थ और वेस्ट के बीच का एरिया होता है ये वाला, ठीक है। और यहाँ से ये पूरा देखो, अगर आप ये देखोगे तो ये 90 डिग्री बनाते हैं, राइट। और 45 अगर इनको मिडल में कर दे तो ये 45 डिग्री बनाते हैं। इधर और इधर के एरिया को आप नॉर्थ वेस्ट कह सकते हो, इधर नॉर्थ ईस्ट, इधर साउथ ईस्ट, तो इधर साउथ वेस्ट, क्योंकि वेस्ट भी इंक्लूड है और आपका साउथ भी इंक्लूड है, राइट। अब इन्हीं बेसिस पर ना क्वेश्चन आते हैं। देखो ये बेसिक नॉलेज थी और ये होनी ज़रूरी है क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। अब अगर आप यहाँ पे क्वेश्चन देखोगे ना गाइस, देखो यहाँ पर जो क्वेश्चन गिवन है उसमें सबसे पहला क्वेश्चन गिवन है कि Ram is facing a north west. Ram ने क्या फेस कर रखा है, नॉर्थ वेस्ट फेस कर रखा है। एक मिनट, क्वेश्चन विजिबल होना चाहिए, यस। अब देखो मैं आपके सामने करके भी दिखाती हूँ कि राम एक बंदा है, ठीक है, उसने फेस कर रखा है गाइस नॉर्थ वेस्ट। तो हम लोग अगर नॉर्मल देखें तो नॉर्थ वेस्ट आएगा इस तरफ, राइट, ठीक है। ये नॉर्थ है और ये वेस्ट है, तो उसके मिडल में नॉर्थ वेस्ट उसने फेस कर रखा है। आगे कहते हैं he moves 90 degree in clockwise direction. तो क्लॉकवाइज किसे कहते हैं सबसे पहले ये जानो। देखो हमारी घड़ी ऐसे होती है, अगर हम इस तरफ को चलते हैं तो ये क्लॉकवाइज है, अगर हम इस तरफ को चलते हैं तो ये एंटी क्लॉकवाइज है, तो ये जानना ज़रूरी है। अब देखो वो बंदा यहाँ पे था और ही मूव्स 90 डिग्री ना क्लॉकवाइज। देखो अगर वो यहाँ पर ऐसे है तो उसका 90 डिग्री कैसे होगा, ऐसे, ठीक है। ये पूरा क्रिएट करेगा, अगर मैं मिडल से निकालूं 90 डिग्री, तो अगर अभी वो नॉर्थ वेस्ट में था तो अभी वो नॉर्थ ईस्ट में पहुंच चुका होगा, ठीक है। अब direction and 135 degree and 135 degree in the anti clockwise direction. अब वो 135 एंटी क्लॉक बोले तो वो इधर को मूव ऑन हुआ, एंटी क्लॉक इधर को आ गया, लेकिन 90 कवर करने के बाद और कितना कवर करना है, तो गाइस देखो 135 में से अगर 90 गए तो अभी उसे सिर्फ 45 कवर करना है, तो 90 डिग्री वो यहाँ तक आया और 45 डिग्री यहाँ पर वो आ गया, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा एंगल जो होगा ये होगा 135 डिग्री का। आगे वो ये पूछते हैं which direction Ram is facing now. तो राम अगर यहाँ पे खड़ा है, यहाँ पे है और इस जगह को देख रहा है, तो ये कौन सी जगह है गाइस, वेस्ट। तो इसमें अगर हम ऑप्शन देखेंगे तो क्या होगा, बी वेस्ट होगा, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन क्या है guys, Shikha went 10 kilometre south from her house. तो सबसे पहले हमें नहीं पता शिखा का घर कहाँ है, ठीक है। तो हम मान लेते हैं कि शिखा का घर यहाँ पर है और वो 10 किलोमीटर चलती है फ्रॉम हर हाउस। तो किस तरफ चल रही है, शी टर्न, अभी हमें कुछ नहीं पता वो किस तरफ चल रही है, तो मान लेते हैं कि वो भाई नीचे की तरफ आई, ये आप ठीक है। तो वो 10 किलोमीटर चली। She turn right and moves 5 kilometre. अब देखो शिखा जो होगी वो यहाँ पे खड़ी है, राइट, बट गाइज वो हमारी जो, जैसे अभी मैं बैठी हूँ तो मेरी, मेरे से वो अपोजिट में खड़ी है, तो मेरा अगर राइट इस तरफ है तो उसका राइट इस तरफ होगा, ठीक है। अगर आपके कोई सामने बंदा है तो जो आपका राइट है उसका जस्ट आपके सामने वाला होने वाला है, राइट, मतलब सामने वाला नहीं होने वाला, उसका दूसरी तरफ को होगा। समझ रहे हो मेरी बात को? आपको ये बस इस तरीके से समझना है कि आपके सामने कोई बंदा खड़ा है, आपका राइट अगर इस तरफ है तो उसका अपोजिट में होगा, राइट, उल्टा होगा, तो उसका राइट है इस तरफ को। अब वो क्या कहते हैं, she turn right and move 5 kilometre. अब वो 5 किलोमीटर और चल ली, एंड अगेन टर्न राइट, तो टर्न राइट क्या होगा, इस तरफ होगा, एंड साइकिल 10 किलोमीटर, भाई 10 किलोमीटर उसने फिर साइकिल चला ली। देन शी टर्न लेफ्ट, अब लेफ्ट का मतलब हुआ इस तरफ, एंड 10 किलोमीटर उसने फिर दोबारा साइकिल चलाई, ठीक है। Now she turn left and cycle 10 kilometre. What is the shortest distance of Shikha from her house. अब उसका घर तो यहाँ था, वो पहले 10 किलोमीटर नीचे आई, फिर उसने 5 किलोमीटर यहाँ पे चला, फिर उसने 10 किलोमीटर ये चला, फिर 10 किलोमीटर यहाँ। अब यहाँ से उसका घर नॉर्मली 10 और 5, देखो ये वाला अगर 5 किलोमीटर है तो ये भी इट मीन्स 5 होगा, तो 10 प्लस 5 यानी कि वो 15 किलोमीटर में अपने घर पहुंच सकती है। तो यहाँ पर आंसर होगा बी गाइस 15 किलोमीटर, जबकि वो बेकार में इतना चल के यहाँ तक पहुँची थी, ऐसे ही पहुँच जाती। तो ये जस्ट कंफ्यूज करने के लिए होता है। तो 15 किलोमीटर शॉर्टेस्ट होगा, जो ये है वही इक्वल डिस्टेंस यहाँ है, और ये वाला ऐड कर देंगे तो 10 प्लस ये वाला 5, 15 हो जाएगा, ठीक है, समझ आया।
इसके बाद एक क्वेश्चन और देखते हैं गाइस, ठीक है। अगर फिर भी कोई क्वेरी अगर आप लोगों के मन में रहेगी, कुछ चीज़ नहीं समझ आएगी इन क्वेश्चंस में, तो आप कमेंट के थ्रू पूछ लेना या फिर इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज कर सकते हो। देखो यहाँ पर है Sheila walks from A to B. अभी हमें कुछ नहीं बताया, कोई डायरेक्शन नहीं बताई है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ, तो हम कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है। अब शीला है गाइस, वो ए से बी पॉइंट पर जाती है विच इज़ 2 किलोमीटर, ठीक है, 2 kilometre away turn at 90 degree. अब वो यहाँ पर आकर गाइस 90 डिग्री आगे बढ़ती है, तो 90 डिग्री क्या होगा इसका, ऐसे होगा, ठीक है। तो अब वो 90 डिग्री मूव ऑन होती है एंड वॉक 3 किलोमीटर। अब वो 3 किलोमीटर चल ली एंड एट पॉइंट सी पहुँच जाती है। सी पहुँचने पर देन अगेन वो टर्न 90 डिग्री 90 डिग्री बोले तो यहाँ पर आ जाती है and walks to D which is 8 kilometre. तो ये जो सी से वो डी जा रही है, ये 8 किलोमीटर का रास्ता है, काफ़ी दूर है, ठीक है, 8 किलोमीटर्स जा रही है। सॉरी आपको दिख नहीं रहा था, अभी देखो क्वेश्चन, राइट। अब वो 8 किलोमीटर गई, इसके बाद वो क्या कहते हैं, turn 90 degree right and goes 3 kilometre to point K. अब वो अगेन 3 किलोमीटर चली, जो कि ये 3 किलोमीटर हम चल के आए थे, यही 3 किलोमीटर वो पहुंची और वो पहुंच गई किस पॉइंट पे, के पॉइंट पे। Then once again she turn right, ठीक है, 90 डिग्री एंड वॉक्स 4 किलोमीटर। अब वो 4 किलोमीटर और चल ली टू पॉइंट एफ, ठीक है। How far is from A, A और इसके बीच की दूरी कितनी है एफ के बीच में गाइस, तो देखो ये टोटल था 8 किलोमीटर, सी से डी की दूरी थी, सी से डी की दूरी थी 8 किलोमीटर, जिसमें से 2 किलोमीटर ये, तो 2 किलोमीटर हटा लो, 4 किलोमीटर, तो 4 प्लस 2 6, तो बचा हुआ डिस्टेंस कितना हुआ गाइस, 2 किलोमीटर का, यानी कि उसने ऑलरेडी 2 किलोमीटर कवर कर लिया, फिर उसके बाद वो यहाँ से यहाँ गई लेकिन उसने 4 किलोमीटर कवर किया, 2 किलोमीटर कवर हो गया, तो 4 प्लस 2 कवर हो चुका है, जो बचा है वो 2 रह गया है, तो आंसर आएगा गाइस 2 किलोमीटर। तो इस तरीके से आप डायरेक्शन वाले क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। एंड अब इसके बाद के जो क्वेश्चन है आप एक बार देखिए, उसके बाद आप ट्राई करना सॉल्व करने की, जिसमें रीना वॉक करती है 20 metre towards north, she then turn left and walk 40 metre, she again turn left and walk 20 metre, further she move 20 metre after turning to the right, how far is the from her starting point. तो ये आप बता सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन में गाइस आप देख सकते हो, जिसमें क्या गिवन है, a man start from point, walk 4 miles towards north and turn left and walk 6 mile and turn right and walk 3 miles and turn right, बहुत ज़्यादा बड़ा है, and again walk 4 miles and take rest for 30 minutes. तो आपकी स्क्रीन पर आ रहा होगा क्वेश्चन गाइस, आप इसे भी सॉल्व कर सकते हो। तो इनके आंसर आप कमेंट में ज़रूर शेयर करना और बताना कि कोई डिफ़िकल्टी है या नहीं है। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care.